हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे अध्याय पाँच, हमारा पर्यावरण पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह, our environment energy flow in the ecosystem. तो इस टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले चलिए हम लोग हमारा पर्यावरण पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह के बारे में जान लेते हैं, फिर इस टॉपिक में आगे बढ़ेंगे। तो हमारा टॉपिक है हमारा पर्यावरण पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह। पर्यावरण, तो पर्यावरण किसे कहते हैं? तो हमारे आसपास पाए जाने वाले सभी वस्तुएं, पेड़ पौधे, जीव जंतु, नदी, तालाब, हवा, मिट्टी, यहाँ तक कि मनुष्य भी इस सभी के समूह को क्या कहते हैं? पर्यावरण या environment कहते हैं। ओके, तो पर्यावरण किसे कहते हैं? तो हमारे आसपास पाए जाने वाले सभी वस्तुएं, पेड़ पौधे, जीव जंतु, नदी, तालाब, हवा, मिट्टी एवं मनुष्य, इन सभी के समूह को क्या कहते हैं? पर्यावरण या environment कहते हैं। पर्यावरण क्या है? दो शब्दों से मिलकर बना होता है। कौन कौन से? वो होता है परिधन आवरण, अर्थात परि और आवरण के द्वारा। ओके, अर्थात क्या होता है? पर्यावरण। तो परि का अर्थ होता है चारों ओर व आवरण का होता है घेरा, अर्थात चारों ओर से घिरे हुए वस्तुओं के समूह को भी क्या कहते हैं? पर्यावरण कह सकते हैं। ओके, तो आप लोग इसको भी याद रखना कि चारों ओर से क्या होता है, घिरे हुए वस्तुओं के समूह को पर्यावरण कहते हैं। पारिस्थितिक तंत्र, तो पारिस्थितिक तंत्र को पारितंत्र के नाम से भी जाना जाता है। तो आप लोग इसमें कंफ्यूज नहीं होना कि पारितंत्र या पारिस्थितिक तंत्र क्या होता है। तो पारिस्थितिक तंत्र को क्या कहता है? परितंत्र के नाम से भी जाना जाता है। प्रकृति के घटकों में अंतर संबंध के कारण अपने आप संचालित एक व्यवस्था बन जाता है, जिसे हम पारिस्थितिक तंत्र या ecosystem कहते हैं। तो ecosystem या पारिस्थितिक तंत्र किसे कहते हैं? तो प्रकृति के घटकों के अंतर संबंध के कारण अपने आप संचालित एक व्यवस्था बन जाता है, जिसे हम पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। कैसे? तो चलिए उदाहरण के द्वारा समझते हैं। जैसे कि घास, घास को कौन खाता है? शाकाहारी जंतु जैसे कि हिरण। तो हिरण को कौन खाता है? मांसाहारी जैसे कि कौन है? शेर। तो जैसे आप लोग देख सकते हैं जीव में क्या है? परस्पर निर्भरता, अर्थात घास को कौन खाता है? हिरण। हिरण क्या है वो कौन खाता है? शेर। अर्थात इसमें क्या है? अंतर संबंध, मतलब एक दूसरे से जुड़े हुए। इसी को बताया गया है कि प्रकृति के घटकों की में अंतर संबंध के कारण अपने आप संचालित एक व्यवस्था बन जाती है, जिसे हम पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। ओके, urja ka pravah, तो urja ka pravah किसे कहते हैं? तो ऊर्जा का एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण को ही urja ka pravah कहते हैं। एनर्जी फ्लो, energy flow या फिर urja ka pravah किसे कहते हैं? तो ऊर्जा का एक रूप से दूसरे रूप में स्थानांतरण, अर्थात जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर घास, घास क्या है, सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में क्या है, अपना भोजन बनाता है, तो उसका भोजन के रूप में ग्रहण कौन करता है? हिरण। तो हिरण को भोजन के रूप में कौन ग्रहण करता है? शेर। तो ये क्या है, इसमें ऊर्जा का क्या हो रहा है, स्थानांतरण हो रहा है। अर्थात हमारा पर्यावरण पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह, आप लोग इसमें जानोगे कि जो पारिस्थितिक तंत्र है जीवों के मध्य में क्या है, ऊर्जा का स्थानांतरण किस प्रकार से होता है। ओके, तो आई होप आप लोगों को इसके बारे में समझ आया होगा कि हमारा पर्यावरण पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कक्षा नौवीं में आपने पढ़ा था कि कानी मछली का प्राकृतिक आवास कुटुमसर गुफा है। ओके, तो आप लोगों ने कक्षा नौवीं में कानी मछली के बारे में पढ़ा होगा, तो यदि आप लोगों को अभी याद नहीं आ रहा होगा तो मैंने आप लोगों को चैप्टर वन इवोल्यूशन जीवों का विकास के लेसन में आपको लोगों को बताया था कि जो कानी मछली का जो प्राकृतिक आवास होता है वह कुटुमसर गुफा है। और कानी मछली के संबंध में याद रखना कि जो कानी मछली उसको ब्लाइंड फिश अर्थात अंधी मछली के नाम से भी जाना जाता है। कानी मछली को क्या नाम से जाना जाता है? ब्लाइंड फिश, अंधी मछली के नाम से जाना जाता है। क्यों अंधी मछली के नाम से जाना जाता है? क्योंकि इसका जो आवास कहाँ होता है? कुटुमसर गुफा। क्योंकि इसके गुफा में क्या होता है, सूर्य का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पाने के कारण जो कानी मछली होता है उनमें क्या होता है, उसके आंख पर पतली झिल्ली की परत बन जाता है, जिसके कारण इसको दिखाई नहीं देता। इस वजह से कानी मछली को ब्लाइंड फिश या अंधी मछली के नाम से जाना जाता है। प्राकृतिक आवास, तो आवास क्या होता है? तो किसी सजीव का वह स्थान जिसमें वह रहता है उसको आवास कहते हैं। ओके, तो आप लोग आवास और प्राकृतिक आवास में कंफ्यूज नहीं होना कि आवास या प्राकृतिक आवास अलग-अलग है, तो अलग-अलग नहीं है। अर्थात प्राकृतिक अर्थात प्रकृति के द्वारा जो प्राकृतिक है, ओके, जो मानव द्वारा निर्मित नहीं है। तो प्राकृतिक आवास क्या होता है? तो किसी सजीव का वह प्राकृतिक स्थान जिसमें वह रहता है उसको प्राकृतिक आवास या आवास कहते हैं। ओके, तो इसमें याद रखना कि जो कानी मछली का प्राकृतिक आवास है वह कुटुमसर गुफा है। उसी अध्याय में आपने कई और जीवों के प्राकृतिक आवासों के बारे में भी जाना था। ओके, तो उसी अध्याय में जैसे कि आप लोगों ने हैबिटेट अर्थात प्राकृतिक आवास अध्याय में क्या है, बहुत सारे जीवों के बारे में जाना था कि सभी प्रकार के जीव अर्थात अलग-अलग प्रकार के जीवों का जो आवास होता है वह अलग-अलग होता है। किसी भी जीव के लिए आवास बहुत महत्वपूर्ण होता है। ओके, तो यह सही बात है कि जो कोई भी जीव है उसको जीने के लिए क्या होता है, उसका आवास क्या महत्वपूर्ण फैक्टर अर्थात महत्वपूर्ण स्थान होता है।
आवास के जैविक और अजैविक घटकों से जीवों का अंतर संबंध होता है जो उनके जीवन को प्रभावित करता है। तो जैविक और अजैविक घटक क्या होता है? तो इसमें याद रखना कि जो जैविक अर्थात जीवित और अजैविक अर्थात निर्जीव। तो जितने भी सजीव है, चाहे वो अपघटक हो, अपघटक जैसे कि जीवाणु, कवक हो, उत्पादक हो जैसे कि पेड़ पौधे, और उपभोक्ता जैसे कि पक्षी हो गया, मानव हो गया, जंतु हो गया, और जितने भी अदर जीव है जो दूसरे जीवों पर निर्भर होता है, इसमें किसमें आता है? उपभोक्ता में आता है। ओके, तो ये सभी क्या आता है? जैविक घटक में। ajaivik ghatak जो क्या होता है? निर्जीव होता है, जैसे कि पानी हो गया, हवा हो गया, मिट्टी हो गई, ये सभी क्या है? ajaivik ghatak. अर्थात अर्थात किसी भी जीव के आवास के लिए क्या है? जैविक और ajaivik ghatak क्या है? बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। क्योंकि जैसे कि पानी हो गया, यदि पानी नहीं होगा तो कोई भी जीव यहाँ पर जीवित रह सकता है क्या पृथ्वी नहीं। तो ये क्या है? ये सभी आवश्यक। अर्थात जैविक और अजैविक घटकों के बीच अंतर संबंध का होना जीवों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। ओके, जीवों का विकास अध्याय में हमने पढ़ा कि अक्सर आवास में घटकों से अंतर संबंध के फलस्वरूप विविध जीवों का अनुकूलन विविध प्रकार से होता है। ओके, तो जीवों का विकास इवोल्यूशन चैप्टर वन में हमने पढ़ा था कि क्या है, सब अलग-अलग प्रकार के जीवों का जो आवास होता है वो अलग-अलग होता है तथा उनका जो अनुकूलन भी क्या होता है, विविध प्रकार से होता है। तो अनुकूलन किसे कहते हैं? तो किसी जीव का अपने आवास में ढल जाने की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं? अनुकूलन कहते हैं। अनुकूलन किसे कहते हैं? तो मान लीजिए कोई भी जीव है, जैसे कि यहाँ पर हमने देखा काली मछली की, तो काली मछली क्या है? अपने आवास में अर्थात अपने आवास में ढल गए किसमें? कुटुम्बसर गुफा के प्राक में क्या है, वह उस आवास में ढल गया, जिसके कारण वह उसका क्या हो गया, अर्थात वह इसका क्या हो गया, अनुकूलन हो गया। अर्थात किसी जीव का अपने आवास में ढल जाने की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं? अनुकूलन कहते हैं। तो उसमें हम लोगों ने बहुत सारे पक्षियों के बारे में जाना, जैसे कि गलापागोस आइसलैंड, गलापागोस द्वीप समूह में हम लोगों ने फिंच के बारे में पढ़ा था कि जो अलग-अलग फिंच होता है वह अलग-अलग जगह स्थित होने के कारण उसमें क्या है, विभिन्नता थी। मुख्यतः उसकी विभिन्नता किसमें थी? उसके चोंच एवं उसके पंख में। अर्थात ये किस पर डिपेंड करता है? यह उसके अनुकूलन पर डिपेंड करता है। अनुकूलित जीवों की आबादी बढ़ती रहती है और इसका असर अन्य जीवों की आबादी पर पड़ता है। ये तो स्वाभाविक सी बात है कि यदि कोई भी जीव क्या है इस परिस्थिति में अनुकूलित हो गया तो उसके क्या है, समय के अनुसार उसके जो जनसंख्या में क्या होगा, वृद्धि होगा। आइए विभिन्न जीवों, उनके आवास और अजैविक घटकों के बीच के अंतर संबंध का अध्ययन करने के लिए एक गतिविधि करते हैं। ओके, तो चलिए जीवों के मध्य क्या है, किस प्रकार से जैविक और अजैविक घटकों के मध्य अंतर संबंध अर्थात interrelationship होता है, इसके बारे में हम लोग उदाहरण के द्वारा समझने का प्रयास करते हैं।
अंतर संबंधों का अध्ययन, study of interrelationship. क्रियाकलाप एक, तो चलिए इसको क्रियाकलाप के द्वारा हम लोग समझते हैं। आप अपने घर या स्कूल के आसपास कोई बगीचे जैसे जगह चुन ले। ध्यान रखें कि जगह ऐसी हो जिसका अवलोकन आप पाँच दिनों तक प्रत्येक दिन कम से कम दो बार सुबह और शाम कर सके। ओके, तो सबसे पहले क्या करेंगे कि हमारे घर या फिर स्कूल के आसपास कोई बगीचे जगह क्या करते हैं, एक जगह चुनते हैं। उसके पश्चात क्या है, उस जगह का हम लोगों ने क्या है, हम लोगों को क्या करते हैं, लगातार पाँच दिनों तक वहां पर जाकर अवलोकन करना है, दिन में कम से कम दो बार, जैसे कि सुबह और शाम। चयन की गई एक जगह के एक मीटर लंबे व एक मीटर चौड़े हिस्सों को चिन्हांकित कर ले। ओके, तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं चित्र एक में दिखाया गया one metre into one metre क्षेत्र, अर्थात एक मीटर लंबा और एक मीटर चौड़े हिस्सों को क्या करते हैं हम लोग चिन्हांकित कर लेते हैं, जैसे इस प्रकार से चित्र एक में दिखाया गया है। ओके, गौर से अवलोकन करें कि चिन्हांकित हिस्से में क्या कोई कीड़ा मकोड़ा, कोई पक्षी, मेढक या अन्य जीव नजर आ रहा है। तो जो हम लोगों ने क्या है, जैसे कि इस चित्र में दिखाया गया है कि एक मीटर इंटू एक मीटर का जो क्षेत्र हम लोगों ने क्या है चिन्हांकित किया है, वहां पर कोई जीव है तो नहीं, जैसे कि कीड़ा मकोड़ा, कोई पक्षी, मेढक या अन्य जीव। नजर आने वाले जीवों के समूह का नाम लिखकर हर दिन उनकी संख्या अपनी कॉपी में नोट करें, जैसे पौधे ट्वेंटी, चिड़िया ट्वेंटी एट आदि। ओके, तो जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर चिन्हांकित किए जगह स्थान पर क्या है अवलोकन करते हैं तो हमको कोई organism अर्थात कोई जीव मिलता है तो वहाँ पर हमको उसका क्या है उस जीव का नाम करते हैं तथा अपने कॉपी में नोट करते हैं, जैसे कि पौधे ट्वेंटी, चिड़िया ट्वेंटी एट आदि। अर्थात इस प्रकार से हम क्या करते हैं वहाँ पर अपने कॉपी में उसका जो संख्या है उसको नोट करते हैं। एक जीव की गिनती एक बार ही करने का प्रयास करें, मिट्टी को थोड़ा खोद कर भी जीवों को देखें। ओके, तो इससे तात्पर्य यह है कि, कि एक जीवों की गिनती एक बार ही करने का प्रयास, इसका तात्पर्य यह है कि, कि यदि हम लोगों ने क्या है उस चिन्हांकित जगह पर कोई जीव जैसे कि चींटियाँ, तो चींटियाँ का क्या लिखा हम लोगों ने इसका नाम लिखा। तो अगले दिन हमने ने पहला कितना चींटियाँ प्राप्त आ, हमने ऑब्जर्व किया ट्वेंटी एट, और मान लो दूसरे दिन हम लोगों ने क्या है दस चींटियाँ और पाया वहाँ पास। ओके, तो इस प्रकार से क्या है उसको हम लोग चींटियाँ की श्रेणी में रखेंगे। तो इस प्रकार से इसमें बताया गया है कि एक जीव की गिनती एक बार ही करने का प्रयास करें। मिट्टी को थोड़ा खोद कर भी जीवों को देखें। ओके, तो मिट्टी को खोद कर हम लोग देखते हैं तो जैसे कि मिट्टी के अंदर रहने वाले कुछ जीव होते हैं, जैसे कि केचुआ हो गए, जिसको आप लोग गिंगरुआ के नाम से भी जानते हैं, तो उसको क्या करते हैं हम लोग नोट करते हैं। यदि चिन्हांकित जगह पर कोई पेड़ हो तो उसे भी पौधे के समूह में ही गिने। ओके, तो यहाँ पर जैसे कि हम लोगों ने चिन्हांकित जगह यहाँ पर जैसे कि चिन्हांकित किए हैं उस जगह पर यदि पेड़ होता है तो उसको भी क्या करते हैं पौधों के समूह में गिनते हैं। अपने अवलोकन के आधार पर लिखें कि ओके, तो हमने और जिस प्रकार से अवलोकन किया है उसके आधार पर इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं कि क्या आपको चिन्हांकित जगह पर कोई खाद्य श्रृंखला या khadya jaal नजर आया?
ओके, तो इसमें क्वेश्चन किया गया है कि क्या हमने जैसे कि चिन्हांकित किए हैं वहाँ पर हमको खाद्य श्रृंखला या खाद्य जाल नजर आया कि नहीं। ओके, तो इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले चलिए हम लोग खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल के बारे में जान लेते हैं कि आखिरकार खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल होता क्या है। उसके पश्चात इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। ओके, तो खाद्य श्रृंखला, तो खाद्य श्रृंखला किसे कहते हैं? तो जीवों की श्रृंखला जो भोजन के आधार पर एक दूसरे से संबंधित रहती है खाद्य श्रृंखला कहलाते हैं। खाद्य श्रृंखला किसे कहते हैं? तो जीवों की संख्या, I mean जीवों की श्रृंखला जो भोजन के आधार पर एक दूसरे से संबंधित रहते हैं खाद्य श्रृंखला कहलाती है। जैसे कि जैसे कि आप लोगों को मैंने उदाहरण से समझा था, घास हो गया, हिरण हो गया और शेर। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये सभी जीव किस आधार पर जुड़े हुए हैं? तो ये सभी भोजन के आधार पर जुड़े होते हैं। हिरण किसका भोजन करता है? घास का। और शेर किसका भोजन करता है? हिरण। अर्थात ही क्या है, एक दूसरे से क्या है, interrelationship, अर्थात एक दूसरे के मध्य क्या है, अंतर संबंध, किससे? भोजन के बेसिस अर्थात भोजन के आधार पर एक दूसरे से संबंधित है। इसलिए कहा गया है कि जो जीवों की श्रृंखला जो भोजन के आधार पर एक दूसरे से संबंधित रहती है खाद्य श्रृंखला कहलाता है। ओके, और इसमें याद रखें कि जो खाद्य श्रृंखला है उसको आहार श्रृंखला के नाम से भी जाना जाता है। ओके, खाद्य जाल, तो खाद्य जाल किसे कहते हैं? तो विभिन्न जो खाद्य श्रृंखला है वह मिलकर खाद्य जाल बनाता है, अर्थात खाद्य श्रृंखलाओं का परस्पर जुड़कर बने हुए जाल को खाद्य जाल कहते हैं। खाद्य जाल किसे कहते हैं? तो खाद्य श्रृंखलाओं का परस्पर जुड़कर बने हुए जाल को खाद्य जाल कहते हैं, अर्थात बहुत सारे खाद्य श्रृंखला मिलकर क्या है, खाद्य जाल का निर्माण करता है। जैसे कि इसी में देखते हैं घास हो गया, हिरण हो गया, शेर। ओके, तो घास को और कौन खाता है? जैसे कि छोटी कीड़ा मकोड़ा, तो कीड़ा लिखते हैं। तो कीड़ा को कौन खाता है? टिड्डा हो गया, या फिर आप मेढक भी कह सकते हैं। तो मेढक को कौन खाता है? जैसे कि सर्प हो गया, सर्प को कौन खाता है? चील खाता है। ओके, ये क्या है, पक्षी। तो जैसे कि चील क्या है, डायरेक्ट टिड्डा या फिर मेढक को भी खा सकता है। ओके, और घास को बकरी भी खाता है, यहाँ पर मैं डिनोट कर रहा हूँ। ओके, यहाँ पर बकरी लिख देते हैं, बकरी को खाता है। अब बकरी को कौन खाता है? शेर खाता है। और घास को डायरेक्ट क्या खाता है? गाय खाता है। ओके, तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं एक ही क्या है, इसमें क्या है, खाद्य श्रृंखला, इसमें क्या है, एक ही, एक से एक खाद्य श्रृंखला, किंतु इसके मध्य क्या है, बहुत सारे खाद्य श्रृंखला आपस में जुड़े हैं, अर्थात ये क्या है, सभी आपस में अंतर संबंध होता है। इसी को ही खाद्य जाल कहते हैं कि विभिन्न मीन खाद्य श्रृंखला का परस्पर जुड़कर बने हुए जाल को ही खाद्य जाल कहते हैं। ओके, तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर देते हैं। क्या आपको चिन्हांकित जगह पर कोई खाद्य श्रृंखला या खाद्य जाल नजर आया? तो हाँ, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर चिन्हांकित जगह किए हैं, तो यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर घास उपस्थित है, तो घास को कौन खाता है? छोटे कीड़े मकोड़े। तो चलिए यहाँ पर कीड़े मकोड़े लिख लेते हैं। अब इस कीड़े मकोड़े को कौन खाता है? यहाँ नीचे में डिनोट कर रहा हूँ, मेढक। तो मेढक को कौन खाता है? जैसे कि पक्षी हो गया। ये क्या है? ये सभी खाद्य श्रृंखला अर्थात ये सभी क्या है? आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ओके, क्या पूरे बगीचे में कोई खाद्य श्रृंखला या खाद्य जाल नजर आया? तो हाँ, उस पूरे बगीचे में क्या है, हमको खाद्य श्रृंखला या खाद्य जाल नजर आया। जैसे कि हम लोगों ने खाद्य श्रृंखला डिनोटेट किया है घास, घास को कौन खाता है? कीड़े मकोड़े, कीड़े मकोड़े को कौन खाता है? मेढक, मेढक को कौन खाता है? पक्षी। ओके, तो मान लिया जाए उसको क्या है, तो वो क्या है, ग्राउंड में क्या है, बहुत सारे जान जीव जंतु आते होंगे। जैसे कि मेढक को वहाँ पर कौन खा सकता है? सर्प खा सकता है। सर्प को कौन खा सकता है? पक्षी खा सकता है। ओके, और यहाँ पर जो घास है वहाँ पर जो मैदान है वहाँ पर गाय भी आ सकता है, तो अर्थात गाय भी खा सकते हैं। ये इस प्रकार से क्या है, गार्डन में क्या है, अर्थात जो बगीचे है उसमें क्या है, interrelationship अर्थात जो के मध्य खाद्य जाल एवं खाद्य श्रृंखला नजर आया। अब किस इलाके में कौन कौन से जैविक व ajaivik ghatak है? ओके, तो जैविक व ajaivik ghatak के बारे में आप लोगों को मैंने पहले ही बताया था कि जितने भी जीवित जो जीव जंतु है वह जैविक में आता है और ajaivik ghatak अर्थात जो निर्जीव है वह सभी किस में आता है? अजैविक में आता है। तो जैविक जैसे कि क्या होता है, अब घटक में के बारे में बताया था, जैसे कि जीवाणु हो गया, कवक हो गया, पेड़ पौधे हो गया, उत्पादक और जितने भी जीव जंतु जैसे कि मानव हो गया, जंतु हो गया, गाय हो गया, भैंस हो गया, पक्षी हो गया, ये सभी किसमें आता है? उपभोक्ता, अर्थात ये सभी क्या है, jaivik ghatak है। और ajaivik ghatak में आता है जैसे कि नदी हो, जैसे कि नदी का पानी हो गया, जैसे कि हो पानी हो गया, हवा हो गया, मिट्टी हो गया, रेत हो गया, ये सभी किस में आते हैं? ये सभी ajaivik ghatak है। ओके, लेकिन याद रखिएगा किसी भी जीव को क्या है, जीवित रहने के लिए क्या है, जैविक एवं ajaivik ghatak का होना बहुत ही आवश्यक होता है। ओके, सुबह और शाम के जैविक व ajaivik घटकों में क्या अंतर है? तो सुबह और शाम के जैविक व ajaivik घटकों में क्या अंतर होता है? तो सुबह के समय में क्या है, जितने भी jaivik ghatak होता है, जितने भी जीव जंतु है, जैसे कि आप लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा, अवलोकन किया होगा कि जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े या फिर जो छोटे मोटे जानवर होते हैं उन सभी क्या होता है, सुबह के समय क्या है, भोजन की तलाश में अपने जो घोंसले या फिर जो जैसे कि चिड़िया हो गया तो घोंसले या फिर अलग अलग जानवर क्या है अपने अपने जगह से बाहर निकलते हैं। तो सुबह के समय इसकी जनसंख्या क्या होता है, अधिक होता है। किंतु जो शाम के समय में क्या होता है, यह और क्या है अपने अपने जो स्थान पर वह चले जाता है, जिसके कारण शाम में इसकी जो संख्या होता है वह कम हो जाता है। और जो ajaivik ghatak होता है ये क्या होता है, समय के अनुसार परिवर्तित होता है। ओके, पाँच दिनों तक दिखने वाले हर एक जीव की कुल संख्या से प्रतिदिन के जीवों की औसत संख्या ज्ञात करें। जैसे कुल पचास चींटियों हो तो औसत संख्या है दस। इस संख्या को चुने गए क्षेत्र के क्षेत्रफल से गुणा करने पर उस क्षेत्र में चींटियों की आबादी ज्ञात की जा सकती है। ओके, तो हम लोगों ने क्या है पाँच दिनों के ऑब्जर्वेशन अर्थात पाँच दिनों के अवलोकन करने के बाद क्या है, जैसे कि मान लिया हमने कुल संख्या का अवलोकन किया, जैसे कि चिड़िया का पचास हमने क्या किया अवलोकन किया, तो इसका औसत निकालेंगे तो औसत मतलब क्या होता है, एक दिन का हम लोगों ने कितना ऑब्जर्व किया, तो एक दिन का इसमें बताया गया दस। अर्थात इस प्रकार से हम लोगों ने जितने भी जीवों का क्या किया अध्ययन किया है, ऑब्जर्वर की संख्या अवलोकन किया है, उसका क्या कहते हैं औसत निकालते हैं। ओके, अनुमान से बताया कि क्या जीवों के लिए वहाँ पर्याप्त संसाधन हैं, तो हाँ वहाँ पर जीवों के लिए पर्याप्त संसाधन है। कैसे, तो चलिए इसको समझते हैं। ओके, तो इसका कारण यह है क्योंकि यदि वहाँ पर जीवों के लिए जीवन जीने के लिए क्या है पर्याप्त संसाधन उपस्थित नहीं होता तो वहाँ पर वह जीव वहाँ पर उपस्थित नहीं होता, अर्थात वहाँ पर उस जो एरिया है वहाँ पर जो जीव जंतु है वह नहीं जाते, अर्थात इससे प्रदर्शित होता है कि वहाँ पर जीव जंतु क्या होता है उपस्थित है, तो इससे तात्पर्य है कि जीवों के लिए वहाँ पर पर्याप्त संसाधन है। किसी पर्यावरण की छोटी बड़ी सभी जीव जंतु भोजन, प्रजनन और सुरक्षा जैसी आधारभूत आवश्यकताओं के लिए एक दूसरे पर और निर्जीव घटकों पर निर्भर रहता है। ओके, तो इस I mean इस पूरे विश्व में क्या है जितने भी छोटे से छोटे और बड़े से बड़े सभी जीव जंतु है एक दूसरे से इंटर रिलेशनशिप अर्थात एक दूसरे से अंतर संबंध अर्थात एक दूसरे से क्या है जुड़े हुए होते हैं। ओके, और सभी जीवों के लिए क्या है जो आधारभूत आवश्यकता होता है भोजन, प्रजनन और सुरक्षा। ओके, तो इसके बारे में याद रखना कि जो इस पूरे विश्व में जितना भी जीव है उसके लिए जो आधारभूत रिक्वायरमेंट, जो आधारभूत आवश्यकता होता है वह है भोजन, प्रजनन और सुरक्षा। क्यों? क्योंकि भोजन जीने के लिए आवश्यकता है, प्रजनन अपने समान जीव उत्पन्न करने के लिए, एवं सुरक्षा क्या है ताकि उस पर्टिकुलर जीव की क्या है जनसंख्या में वृद्धि हो सके, अर्थात इसके कारण से यह आवश्यक होता है। ओके, पर्यावरण और जीवों के बीच इस निर्भरता का अध्ययन हम निम्नलिखित दो आधारों पर कर सकते हैं। ओके, तो पर्यावरण और जीवों के मध्य का किस प्रकार से निर्भरता है इसको अध्ययन हम दो प्रकार, दो आधारों के दो आधारों पर कर सकते हैं। ओके, तो पहला है सजीव घटकों के बीच निर्भरता और दूसरा है सजीव और निर्जीव घटकों के बीच निर्भरता। तो सजीव घटकों के बीच निर्भरता अर्थात विभिन्न प्राणियों में भोजन संबंध, जिसका अध्ययन हम खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल, पारिस्थितिक पिरामिड द्वारा करेंगे। अर्थात ये सभी क्या है जीवों अर्थात सभी सजीव घटकों से संबंधित है। अर्थात खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल, पारिस्थितिक पिरामिड अर्थात जीवों में किस प्रकार से क्या होता है संबंध होता है, अर्थात किस प्रकार से वह खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल एवं पारिस्थितिक पिरामिड के द्वारा एक दूसरे से जुड़े होते हैं। ओके, दूसरा है सजीव और निर्जीव घटकों के बीच निर्भरता। पौधों और जंतुओं के जीवन पर मिट्टी, हवा, पानी, जलवायु, मौसम आदि का प्रभाव, जिसका अध्ययन हम पदार्थों के चक्र द्वारा करेंगे। ओके, दूसरा है सजीव निर्जीव घटकों के बीच क्या है, किस प्रकार से निर्भरता है, अर्थात क्या होता है, जो ajaivik ghatak है वे क्या है, जैविक घटकों के लिए क्या है, बहुत ही आवश्यक होता है। अर्थात ajaivik ghatak एवं जैविक घटक क्या है, दोनों आई मीन कोई भी जीव है उसको जीवन जीने के लिए बहुत आवश्यक होता है। ऊर्जा के प्रवाह का अध्ययन हम इन दोनों आधारों के सम्मिलित स्वरूप में करने का प्रयास करेंगे। ओके, तो इसमें ऊर्जा का जो प्रवाह होता है वह ऊर्जा का स्थानांतरण किस प्रकार से होता है, इसको हम क्या है सम्मिलित रूप अर्थात सजीव घटकों के बीच निर्भरता एवं सजीव और निर्जीव घटकों के बीच निर्भरता के स्वरूप में अध्ययन करने का प्रयास करेंगे। khadya srinkhala, khadya jaal, पारिस्थितिक पिरामिड, पदार्थों का चक्र पर्यावरण के घटकों में अंतर संबंध को दर्शाने के लिए प्रारूप मात्र है। ओके, तो जो khadya srinkhala, khadya jaal, पारिस्थितिक पिरामिड, जो पदार्थों का चक्र क्या है, जो हमारे पर्यावरण है वह घटकों में किस प्रकार से अंतर संबंध अर्थात किस प्रकार से एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, यह क्या है, इसका प्रारूप है, जिसे हम किसी क्षेत्र विशेष के विविध जीवों और उनके पर्यावरण के बीच संबंधों को समझने का प्रयास करते हैं। तो इसके द्वारा क्या है, khadya srinkhala, khadya jaal, पारिस्थितिक पिरामिड या फिर जो पदार्थों का चक्र, इसके द्वारा हम लोग जान सकते हैं कि जो जीवों में क्या है, किस प्रकार से अंतर संबंध होता है। यह प्रारूप हमें अनुमान लगाने व अलग अलग क्षेत्रों का तुलनात्मक अध्ययन करने में मदद करता है। ओके, तो यह प्रारूप क्या होता है, हमको अलग अलग क्षेत्रों के जो तुलनात्मक अध्ययन करने में क्या है, सहायता करता है। अध्ययन संबंधी आंकड़े जुटाने के लिए क्रियाकलाप एक जैसे तरीकों को अपनाया जाता है। कि तो जिस प्रकार से क्या हम लोगों ने क्रियाकलाप एक में जाना था कि जीव में किस प्रकार से क्या होता है, एक दूसरे से जुड़े होते हैं खाद्य श्रृंखला एवं खाद्य जाल के द्वारा। तो इस प्रकार से यहाँ हम क्या है किसी भी जीवों के बारे में क्या होता है आसानी से समझ सकते हैं, किसके द्वारा, क्रियाकलाप के द्वारा। तो I hope आप लोगों को समझ आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।